डोंबिवली, जो भारत सरकार के स्मार्ट सिटी मिशन का हिस्सा है, आज एमएमआर रियल एस्टेट मार्केट में सबसे प्रॉमिसिंग डेस्टिनेशंस में से एक है। बुलेट ट्रेन से मेट्रो तक, कमर्शियल ऑफिसेज से शॉपिंग मॉल तक और कनेक्टिविटी से प्रकृति तक, इस शहर में सब है। आइए 16 इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाओं पर नजर डालें जो डोंबिवली को भविष्य का शहर बनाएंगे। शुरू करने से पहले हम रुनवाल ग्रुप को इस वीडियो को स्पॉन्सर करने के लिए धन्यवाद देना चाहते हैं। रुनवाल गार्डन्स कल्याण डोंबिवली में अन्य सभी प्रमुख टाउनशिप परियोजनाओं के विपरीत कल्याण शील रोड पर स्थित है। रुनवाल के बारे में सबसे अच्छी बात इसका लोकेशन और सभी मौजूदा और आगामी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और डोंबिवली और दिवा रेलवे स्टेशनों से तत्काल निकटता है, जो इसे कल्याण डोंबिवली का सबसे सुविधाजनक स्थान बनाती है। रुनवाल गार्डन्स में दो अंतर्राष्ट्रीय स्कूल हैं। डोंबिवली का बेहतरीन शॉपिंग मॉल जैसे आर मॉल, हाई स्ट्रीट जैसे आर गैलरी और उनके साथ साथ टाउनशिप के भीतर कमर्शियल ऑफिसर्स भी है। इतना ही नहीं, बल्कि यह एमएमआर की सबसे तेजी से निर्मित परियोजनाओं में से एक है, जिसमें इसके 11 एकड़ के सेंट्रल पार्क, विभिन्न अम्यूनिटीज की तरह प्रमुख टाउनशिप इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है और पहले से ही अपने पांच टावर्स के लिए ओसी प्राप्त कर चुका है। यहाँ 550 यूनिट का पोजेशन शुरू हो चुका है, जो इसकी रेरा डेट से 9 महीने पहले ही डिलीवर्ड हो गए हैं। रुनवाल गार्डन्स का एक अन्य महत्वपूर्ण पहलू इसके 14 प्लस गार्डन्स है, where you can live within nature with all the comforts of the metro. अधिकांश रुनवाल गार्डन्स apartments are facing gardens and 1800 plus trees, जो एमएमआर में सर्वश्रेष्ठ एक्यूआई प्रदान करते हैं। Runwal Gardens is developing one of the finest neighborhoods of MMR, जहां आपकी जरूरत की हर चीज पांच मिनट की पैदल दूरी के भीतर उपलब्ध है।
Number 16.
Swaminarayan temple. आपको बहुत जल्द महाराष्ट्र के सबसे बड़े स्वामीनारायण मंदिर की भव्यता का अनुभव करने का मौका मिलेगा। कहाँ? यहाँ उल्हास नदी के तट पर आमची डोंबिवली में स्वामीनारायण मंदिर के लिए निर्माण कार्य चल रहा है और 2025 तक पूरा होने की उम्मीद है। यह मंदिर जल्द ही एक विश्व प्रसिद्ध लैंडमार्क होगा और किसी भी धार्मिक यात्री के लिए एक दर्शनीय स्थल होगा।
Number 15.
Jupiter Hospital. Health care is one of the essentials of any smart city और डोंबिवली, जिसमें पहले से ही एम्स और आर आर हॉस्पिटल जैसे कुछ प्रमुख अस्पताल हैं, is getting its own multi speciality Jupiter Hospital.
Number 14.
Clean air. Dombivli पहले से ही हरियाली और नदियों से समृद्ध है और महाराष्ट्र सरकार ने पहले से ही डोंबिवली एमआईडीसी से एक सौ छप्पन खतरनाक कारखानों को स्थानांतरित करने का आदेश दिया है, जिससे इस क्षेत्र के एक्यूआई में और सुधार होगा।
Number 13.
Virar Alibaug multimodal corridor Runwal Gardens के परिसर से गुजरेगा। यह 126 किलोमीटर लंबा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे जो एन एच आठ, भिवंडी बाईपास, एन एच तीन, एन एच चार, एन एच चार बी, मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे और एन एच सत्रह को जोड़ेगा और डोंबिवली में विकास, मजबूती और रोजगार के अवसर पैदा करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम होगा।
इस 99 मीटर कॉरिडोर का अपना access control lane, metro corridor, BRTS lane, service roads, non motorised transport और पार्किंग और वाहन और पैदल यात्री अंडरपास होगा। डोंबिवली से यात्री इस कॉरिडोर का उपयोग कर नवी मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे तक पहुंच सकते हैं।
Number 12.
Greenfield Navi Mumbai international airport Zaha Hadid द्वारा डिजाइन किया गया और अदानी समूह द्वारा विकसित ये लोटस इंस्पायर्ड आइकॉनिक एयरपोर्ट भारतीय सिद्धांत के साथ आधुनिकता का अनूठा मिश्रण है। यह एक्सप्रेसवे और मेट्रो के साथ डोंबिवली से अच्छी तरह जुड़ा होगा। प्रति वर्ष 90 मिलियन यात्रियों को सेवा प्रदान करने वाला हवाई अड्डे का पहला चरण अगस्त 2024 में खुलेगा।
Number 11.
Entertainment and shopping venue. The shopping and entertainment experience in Dombivli is about to get a major upgrade. आने वाले वर्षों में आर मॉल, आर गैलेरिया जैसे प्रमुख खिलाड़ी retail और साई पैराडाइज मॉल एंटरटेनमेंट और शॉपिंग का सर्वश्रेष्ठ अनुभव प्रदान करने के लिए एक दूसरे के साथ कम्पीट करेंगे। Also, Saya Grand Club and Resort and Viviana Mall will become accessible in April 2023 after completion of Mankoli Dombivli Bridge.
Number 10.
Mankoli Dombivli Bridge. ये छह लेन का पुल डोंबिवली में रहने वाले लोगों के लिए महत्वपूर्ण इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में से एक है। ये डोंबिवली से ठाणे की यात्रा के समय को डेढ़ घंटे से घटाकर 15 मिनट कर देगा। पिचासी प्रतिशत से अधिक काम पहले ही पूरा हो चुका है। यह अप्रैल 2023 में जनता के लिए खोल दिया जाएगा।
Number 9.
Mumbai Ahmedabad bullet train Bharat की पहली बुलेट ट्रेन का काम 2027 तक पूरा होने की संभावना है। महाराष्ट्र में अट्ठानवे प्रतिशत भूमि अधिग्रहण पूरा हो चुका है और टेंडर प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। बीकेसी के बाद ये बुलेट ट्रेन डोंबिवली में रुकेगी और इस परियोजना से इस क्षेत्र में आर्थिक विकास को और गति मिलेगी।
Number 8.
City of cities. ये कहना गलत नहीं होगा कि Dombivli will be a city of many small smart cities. सुनियोजित विकास ने Lodha, Runwal group, Swaminarayan group, Paradise group, Regency group और मैराथन जैसे प्रीमियम बिल्डरों को इस क्षेत्र में भारी निवेश करने के लिए प्रेरित किया है और उन्होंने रेजिडेंशियल, retail और कमर्शियल सेंटर्स विकसित किए हैं जहां एचडीएफसी और अमेज़न जैसी कंपनियां पहले ही ऑफिस स्पेस खरीद चुकी हैं।
Number 7.
Airoli Katai freeway high priority परियोजना में से एक, ये 12 kilometre six lane access controlled highway Dombivli से ऐरोली तक यात्रा के समय को एक घंटे से घटाकर 20 मिनट कर देगा। ऐरोली कटाई फ्रीवे का निर्माण इस क्षेत्र में कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के रूप में काम करेगा। इस प्रोजेक्ट की डेडलाइन 2024 निर्धारित की गई है।
Number 6.
Kalyan Shil road expansion. Kalyan Shil road को छह लेन तक चौड़ा किया जा रहा है, साथ ही एक फ्लाईओवर का निर्माण किया जा रहा है जो इस सड़क को airoli katai tunnel road और मल्टी मॉडल कॉरिडोर से सीधे जोड़ेगा। Not impressed yet? Well, you will.
Number 5.
Metro line 12 Taloja से कल्याण तक मेट्रो लाइन 12 डोंबिवली के सभी हिस्सों को जोड़ेगी। 4132 करोड़ की अनुमानित लागत से कार्य शीघ्र प्रारंभ किया जाएगा।
Number 4.
Kalyan Dombivli ring road.
आगामी 150 फीट चौड़ी रिंग रोड कल्याण को कटाई नाका से जोड़ेगी। ये रिंग रोड डोंबिवली में यातायात को आसान बनाएगी और समय और पेट्रोल की काफी बचत करेगी।
Number 3.
Panvel Virar rail expansion. ये प्रस्तावित 70 किलोमीटर विश्व बैंक फंडेड रेलवे लाइन शहर में सबसे बड़ी रेल विस्तार परियोजना होगी और पनवेल और वसई के लिए उत्कृष्ट कनेक्टिविटी प्रदान करेगी। माल और लंबी दूरी की ट्रेनों के लिए समर्पित दो और लाइनों को जोड़ने पर पहले से ही काम चल रहा है। ट्रांस हार्बर लाइन की तरह इन लाइनों पर विरार से पनवेल तक पूरे इलाके को जोड़ने वाली लोकल ट्रेनें चलेंगी और सेंट्रल जंक्शन को स्टेशन होगा।
Number 2.
वाटरवेज। कल्याण डोंबिवली और ठाणे वसई के बीच जल परिवहन का काम शुरू होने से केवल एक कदम दूर है।
Number 1.
Internal connectivity. Virar Alibaug corridor, Kalyan Dombivli ring road और कल्याण शील रोड विस्तार के बाद डोंबिवली यही नहीं रुकता। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने आंतरिक सड़कों के कंक्रीटीकरण और विस्तार के लिए 445 करोड़ आवंटित किए हैं। स्पेशल मेंशंस। लंबी यात्रा वाली ट्रेनों के लिए कल्याण स्टेशन का पुनर्विकास पहले से ही प्रगति पर है। आपको कौन सा इंफ्रा प्रोजेक्ट सबसे ज्यादा पसंद आया, नीचे कमेंट में जरूर बताएं और कृपया ऐसे और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें।